हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे वेलकम बैक टू सकी मेकप स्टूडियो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हम पारलर में फेस वैक्स कैसे करते हैं और फेस वैक्स करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए आज हम फेस पर र रिकावेक्स कर रहे हैं, क्यूमकि High rica wax बहुत अच्छे से एक बार में यह निकाल देती है इसे बार बार लगाने की जरुट नहीं पड़ती है। मेरी क्लाइंट है और हम इनका फेस वैक्स कर रहे हैं रीका वैक्स के साथ पहले हम फेस को क्लीन कर रहे हैं अच्छी तरीके से और हम पॉडर की अच्छी तरीके से एप्रिकेशन कर रहे हैं यह देखिएगा ताकि हमारी स्किन की जो फर्स्ट लेयर है वो सेफ रहे यह देख क्लाइन बाहर से आता है, स्वेट होता है, या डस्ट होती है, तो वो सब पॉडर अब्जर्ब कर लेता है, और हम इनको रीका वैक्स कर रहे हैं, यह आल स्किन के लिए बैस्ट होती है, और सबसे में इनके यह सेफ होती है, यह देखिएगा, हम वैक्स लगाई हमने, बहुत यह आराम से हमने प्रेस करना है, फेस को और स्किन को स्ट्रेश करना है, और हमने वैक्स स्टिप्स खीच दी, यह देखिएगा, कितने हेर हैं इनके, निकल के आ गए हैं स्टिप्स पर, और हमने प्रेस के साथ स्किन को दबा भी है और वैक्स को बहुत मोटी लेयर नहीं लगानी है रहे हैं कि यह फेस का मामला होता है तो बहुत यह साब्धानी बन्रिये देखिए कितने ध्यान पूर्वग हम कर रहे हैं अ हे तो फिर किले रशारन करते जा में में समगे तो Lessامb टेकशिड्ल में वीशками करते जाएक हम के स्ब्सक्राख रहे हैं कि कि द्यारेक्षण कि कितने अराम से हम कर रहे हैं और क्लाइन भी हमारा कितना रिलाक्स होके करा रहा है उसको कोई पेन नहीं हो रही है इसी तरीके से हम दूसरी साइड भी वैक्स कर रहे हैं यह देखेगा वैक्स करने का तरीका और फेस पर वैक्स कभी भी जल्दी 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 नहीं करनी चाहिए बहुती ध्यान पूर्वक छोटे-छोटे पैच लेके हमें करनी चाहिए देखो कितना क्लीन नजर आ रहा है इनका फेस कितने प्रेस करके अराम से और स्किन को हमेशा आपने स्ट्रेश करके रखना है स्किन को बिल्कुल भी लूज नहीं होने देना है देखे आप खुद देखेंगे फेस पे कोई रडनेस नहीं है मेरे क्लाइंट के यह हम इनका चिनेरिया कर रहे हैं छोटे छोटे पैच लेकर एकदम से पूरे फेस पे वैक्स लगाके जल्दी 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 वैक्स नहीं करनी हैं आपने बहुत ही साबधानी पूर्वक करना है आप दिखो आपको दिख रहा होगा कि हम कितनी पतली सी लेएर लगा रहे हैं वैक्स की और स्किन को टाइट पकड़ा हुआ है इजी ली हेर निकल के आ जाता है पस ये थोड़ी से साबधानी आप जरूर बढ़ते हैं जब भी वैक्स करें बिगनर के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है मेरा टुटोरियल और वैक्स करते हुए एक चीज़ का जरूर ध्यान रखें कि वैक्स जब भी आफ फिनीशिंग पर करें एक स्मिट्री में करें नहीं तो आप देखते होंगे कि जब भी कभी किसी का फेस पर वैक्स कराते हैं तो एक पैच सा नजर आता है तूर से पता चलता है कि इसने वै सिमिट्री में रहे पता ही ना चले कि फेस पर वैक्स हुई है कि नहीं हुई है पूरा इक्वल लगे फेस इस चीज का भी हमेशा हम दिखा रहे हैं यह चीज ना कि हमेशा सिमिट्री में ही लेके चलें मेरी क्लाइंट पता भी नहीं चलेगा कि नोंने फेस पर वैक्स कराई है और यही वैक्स हम कहीं इधर कर देते उधर कर देते तो एक अजीब सा पैच ना फेस पर नज़र आता तो यह चीज प्लीज आप ज़रूर ध्यान रखें यही चोटी-चोटी सी साब्धानिया होती है जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए आई होप आपको मेरे टुटोरियल पसंद आएगा और अगर चोटे एक दो बाल रह भी जाएं तो बार बार वैक्स लगाने की ज़रूरत नहीं है वैक्स अपने आप में बहुत अच्छी क्वालिटी की वैक्स होती है तो एक दोगर हेर रह भी जाएं तो उनको प्लकर से निकाल दें कोई फरक नी पड़ता अराम से निकल जाते हैं एक दो बाल उसके लिए बार बार वैक्स लगाने की क्या जरूरत है और पूरे फेस पर वैक्स हो गई है अब हम बहुत इस क्लाइन लगा रहे हैं फेस पर कोई बर्निंग नहीं है कोई रेड निशान नहीं है मेरे क्लाइन के फेस पर यह हमारे करने का तरीका और वैक्स का कमाल है और यह हम जैल की एक अप्लिकेशन कर रहे हैं कूलिंग के लिए हलाकि रेड नहीं है स्किन लेकिन फिर भी हमें साब्धानी रखनी चाहिए क्लाइन पार्लर से निकल के सीधा दूप के संपर्क में ही आता है तो जब तक वो अपने घर पे जाता है घर जाने के बाद ही वो संस्किन कुछ लगाएगा अपने तब तक लेकिन हमें तो प्रिकॉर्शन रखनी चाहिए यह जैल की एक अच्छी सी परत लगा रहे हैं और नेक्स्ट टूटोरियल के साथ आपके साथ तब तक के लिए थैंक्यू वेरी मर्च और यह देखिए कितना नीट और क्लीन फेस हो गया है मेरे क्लाइंट का आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें कमेंट्स करें लाइक करें और शेयर भी जरूर करें यह देखिए कितना क्लीन लग रहा है फेस इनका हिए तो